2023 अब आपका Golden year बन रहा बन गया है, क्योंकि थोड़ा सा वैकेंसीज लेट हो गई, बट 2023 वो साल है जिसमें आपकी नौकरी लगेगी। 2022 तो खत्म हो गया ना, तो 2023 वो साल है जिसमें आपकी नौकरी लगेगी, और सिर्फ नौकरी नहीं लगेगी, इस 2023 में आप अपने सपने पूरे कर पाओगे, जो भी आपके सपने हैं, है ना। नौकरी के बाद वाले पेरेंट्स के लिए घर खरीदना होगा, अपने लिए गाड़ी खरीदनी होगी, कुछ लोगों की शादियां रुकी हुई थी बहुत टाइम से, है ना, मुहूर्त नहीं आ रहा था क्योंकि KVS की वैकेंसी नहीं आ रही थी, क्योंकि जॉब नहीं लग रही थी। तो ये सारे सपने आपके पूरे हो जाएंगे, मगर कंडीशन है, कंडीशन ये है कि आप कोई भी गलती नहीं करते। dsssb का रिजल्ट आया है थोड़े टाइम पहले, और भी बहुत सारे एग्जाम्स का रिजल्ट आया थोड़े टाइम पहले, उसमें बहुत सारे स्टूडेंट का सिलेक्शन हुआ, बहुत सारे स्टूडेंट का सिलेक्शन नहीं हुआ। जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ उन्होंने क्या गलतियां करी थी वो आपको समझना है और वो आपको नहीं करनी है। अगर आप गलतियां करोगे तो आप अपने सपने पूरे नहीं कर पाओगे। अगर आप अपना फोकस बिगाड़ दोगे, अगर आपने अपना फोकस सही नहीं रखा तो आपका सिलेक्शन रुक सकता है। इसलिए कोई भी गलती नहीं करनी है, ठीक है, एक भी गलती नहीं। This is your only chance. इसके बाद कोई वैकेंसी आएंगी मुझे नहीं पता, इसके बाद 2024 के इलेक्शन आ जाएंगे तो हम सबको पता है क्या होने वाला है, है ना। तो आप लोगों को फोकस बना के रखना है, फोकस नहीं बिगाड़ना है।